पहला है कि लग्नेश और अष्टमेश के आगे पीछे बहुत सारे पापी ग्रह हैं। लग्नेश शुक्र है और अष्टमेश बृहस्पति है, उसके पीछे सूर्य, मंगल, आगे केतु। तो ये एक ऐसा योग बनाता है जिसमें दुश्मन अधिक होते हैं और आपका षड्यंत्र आपके पीछे हो सकता है, आपको षड्यंत्र में फंसाया जा सकता है या आप कभी फंस सकते हैं। ट्वेल्थ हाउस में भी शनि और चंद्रमा की युति है जो काफी खराब योग बनाती है, विष योग का निर्माण किए हुए है। शनि और चंद्रमा ट्वेल्थ ट्वेल्थ हाउस में है, थर्ड हाउस का लॉर्ड है इसमें चंद्रमा और शनि के साथ नीच शनि के साथ हैं। तो ये भी एक खराब योग बनाता है जिससे कि संघर्ष मिलता है, तनाव मिलता है। जब उसकी दशा आती है तो किसी न किसी प्रकार से आपको समस्या आ सकती है। वर्तमान में अभी बृहस्पति।
मित्रों, जैसा आपने देखा कि अगर कुंडली के जब शुभ योग रहते हैं तो हर हाल में सफलता मिलती है, लेकिन वही कुंडली के जब अशुभ योग अपनी दशा में आ जाते हैं और जब वो अपना परिणाम देने लगते हैं तो निगेटिव से निगेटिव परिणाम भी आते हैं। नमस्कार साथियों, MAHAVIDYA JANHIT JYOTISH में आप सबका स्वागत है। और आज मैं फिर से एक बार श्री अरविंद केजरीवाल जी की कुंडली के बारे में कुछ बातें बतलाने जा रहा हूं, जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि ज्योतिष का जो चक्र है वो कैसे चलता है, कि कुंडली के अंदर बहुत सारे राज्यों के साथ-साथ जो तीन जो नेगेटिव योग जो मैंने बतलाए थे इससे पहले भी आपको फिर से बतला दूं कि शनि और चंद्रमा की जो युति बन रही है उसको विष योग कहा जाता है। विष योग बना हुआ है और साथ ही साथ जो अष्टमेश और लग्नेश एक साथ बहुत सारे ग्रहों के साथ हैं उसे षड्यंत्र का योग कहा जाता है। विष योग में जो चीज़ें जिससे रिलेटेड रहती है उसमें नुकसान होता है। और एक सबसे बड़ा जो योग बना हुआ है वह श्रृंखलाबंध योग। आप देख सकते हैं कि द्वादश भाव में शनि और चंद्रमा है, नीच का शनि, मेष राशि का शनि बहुत ही खराब, और दूसरे भाव में शनि की तीसरी दृष्टि है जो कि सबसे खराब है। पंचम भाव पर राहु की दृष्टि है जो कि खराब है, और नवम भाव पर सूर्य, मंगल और शनि की दृष्टि है। मित्रों, बारहवें भाव, दूसरे भाव, पंचम भाव और नवम भाव अगर युति या दृष्टि से पापी ग्रहों से प्रभावित हो जाए तो श्रृंखला बंध योग बनता है। और ये श्रृंखला बंध योग जो होता है ये जेल योग होता है और इसके प्रभावी हो जाने से, हमेशा तो प्रभावी नहीं होता, लेकिन जब दशा अंतर्दशा प्रतिकूल हो जाती है, परिस्थिति खराब हो जाती है, तब ये बंधन योग बनाता है, जेल योग बनाता है।
इनकी कुंडली में अभी आप देख सकते हैं सारा लिखा हुआ है कि अभी जो दशा 26 अक्टूबर तक थी वो बृहस्पति में मंगल की थी और अब बृहस्पति में राहु में राहु आ रहा है। मित्रों, किसी की भी कुंडली हो, मैं बिल्कुल प्रैक्टिकली कह रहा हूं कि जब कभी भी राहु की महादशा में राहु की अंतर्दशा या राहु की अंतर्दशा में राहु का प्रत्यांतर जिस किसी की भी कुंडली में आता है, इतना परेशान करता है कि आपको लगेगा कि मेरे जीवन का सबसे खराब समय है। तो जब भी राहु में राहु किसी की भी कुंडली में आए, इनकी कुंडली में तो वैसे भी जो राहु है वो अष्टम और एकादश के मालिक के घर में है, यानी कि खराब त्रिक आठवें और ग्यारहवें घर का जो मालिक बृहस्पति है उनके घर में राहु बैठा हुआ है, यानी कि राहु किसका फल दे रहे हैं? अष्टम और ग्यारहवें का। साथ ही साथ काल सर्प योग भी बना हुआ है, विष योग बना हुआ है। लग्नेश और अष्टमेश बुरी तरीके से बहुत सारे ग्रहों के साथ फंसे हुए हैं। ये सारा योग चूंकि गुरु में राहु में राहु 26 अक्टूबर के बाद से शुरू हो गया है, जो कि 6 मार्च 2024 तक चलेगा, यानी कि इस दशा में श्रृंखला बंध योग, बंधन योग बनाएगा, जेल योग बनाएगा। साथ ही साथ हर कुंडली के अंदर में एक दशा ऐसी आती है, जब अच्छी दशा आती है तो मार्च के बाद परिस्थिति अनुकूल हो सकती है, लेकिन वर्तमान में अभी 6 मार्च 2024 तक की जो दशा है वो काफ़ी ख़राब है। और अभी 4 नवंबर को यानी कि आज शनिदेव मार्गी हो रहे हैं और मार्गी होकर के दशम भाव में हैं और द्वादश भाव पर तृतीय दृष्टि देंगे इनकी कुंडली में। और द्वादश भाव जो होता है वो कारावास का होता है, जेल का होता है, कोर्ट कचहरी का होता है। तो द्वादश भाव पर में स्वगृही शनि मार्गी होकर के जब तृतीय दृष्टि देंगे तो इनके लिए तीसरा भाव होने में मंगल का घर होने के कारण इनके लिए प्रतिकूल परिणाम आने वाले हैं। यानी कि परिस्थिति ये बन रही है कि मार्च 2024 तक जो गुरु में राहु में राहु जब रहेंगे, यानी कि गुरु में राहु, राहु भी गुरु के घर का है, फिर यानी कि ट्रिपल, यानी कि महादशा, अंतरदशा, प्रत्यांतर तीनों ही 8 और 11 के मालिक की है। आप समझ सकते हैं कि किसी की कुंडली में अगर महादशा, अंतरदशा और प्रत्यांतर तीनों ही 8वें और 11वें घर के मालिक की हो जाए तो उसकी क्या परिस्थिति बनेगी। कुंडली में काफ़ी सारे राजयोग हैं जो सपोर्ट तो कर रहे हैं, लेकिन मार्च 2024 तक शनि बहुत ज़्यादा बलवान है और जो दशा अंतरदशा जब आती है, शुभ योग जब आता है तो राजा भी बना देता है, और जब अशुभ योग आता है तो अपने हिसाब से, चूँकि श्रृंखला बंध योग 100% लग्न कुंडली में और नवमांश कुंडली दोनों में बना हुआ है, तो ये निश्चित रूप से 6 मार्च 2024 तक कह सकते हैं कि इनका जो समय है प्रतिकूल रहेगा, इसमें जेल भी जा सकते हैं। और आगे का फिर इनका जो समय आएगा वो मैंने इनकी जो कुंडली मैंने कंप्लीट बनाई थी उसमें बतला रखा है कि 2027 के बाद काफ़ी अच्छा समय रहेगा। तो ये जो अभी इनका जो चार महीने का समय है काफ़ी ख़राब है, इसमें अगर इनको राहत चाहिए तो राहत के लिए इनका जो एक एकमात्र उपाय है कि ये दतिया जा कर के, मध्य प्रदेश में एक दतिया जगह है, वहाँ पे भगवती की शरण में जाएं और वहाँ पे अपने नाम से जहाँ तक हो सके ये अपना पूजा अनुष्ठान करवा लें। तो केवल एकमात्र वही उपाय है जो इनको संभवतः बचा सकता है। अदरवाइज श्रृंखलाबंध योग इनको प्रभावी है, बहुत तर, बुरी तरीके से प्रभावी है और इसका प्रभाव इनके ऊपर निश्चित रूप से आएगा। मित्रों, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। और इनका जो अरविंद केजरीवाल जी का जो मैंने इससे पहले जब कभी साल भर पहले की जो जो बनाया था उसको भी आप देखें, उसके अंदर में भी उनके सारे राजयोगों का वर्णन किया गया है। उन राजयोगों से इनको क्या-क्या फ़ायदा हुआ था, कैसे ये सीएम बने, कैसे इलेक्शन जीते, और अभी का जो इनके साथ जो परिस्थिति आ रही है उसका भी वर्णन मैंने एक साल पहले वाली जो बनाई थी उसमें बतलाया था कि जब ये समय आएगा तो इसमें इनको काफ़ी प्रतिकूल परिस्थिति बनेगी और प्रतिकूल परिस्थिति में कुछ भी हो सकता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।